Hello everyone. In this tutorial we will learn about what is B plus tree. Now ये ट्यूटोरियल करने से पहले आपको बी ट्री के बारे में थोड़ी बेसिक नॉलेज होनी ज़रूरी है कि उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती है, बी ट्री क्या होता है। ओनली then आप इसको अप्रिशिएट कर पाओगे और इसको समझ पाओगे। सो, इसमें हम करेंगे कि हमें B+ tree की ज़रूरत क्यों पड़ी जब हमने बी ट्री कर लिया, why we need B plus tree, what is B plus tree and difference between B and B plus tree. तो सबसे पहले थोड़ा सा देखते हैं what is B plus tree. Now B plus tree is an extended version of B tree. अब एक्सटेंडेड वर्जन है, that means इसकी कुछ प्रॉपर्टीज है जो बी ट्री जैसे सिमिलर होगी, थोड़ा सा उसमें चेंज होगा क्योंकि वर्जन का मतलब यही होता है। Next is it supports better insertion, deletion and searching over B tree. Now जो आपके बेसिक ऑपरेशंस है किसी भी डेटा स्ट्रक्चर में, ये उस पर बेटर परफॉर्म करता है बी ट्री से। कैसे करता है वो हम आगे देखेंगे। Next is it is a dynamic multi level index organized as a balanced tree और you can say height balanced structure. जैसे बी ट्री आपका हाइट बैलेंस्ड होता है ना, ये एग्जाम्पल एक बी ट्री का है जो हमने बी ट्री वाले ट्यूटोरियल में किया था, सेम एग्जाम्पल लिया था हमने। ना देखो ये आपका बैलेंस्ड ट्री है क्योंकि जितने भी आपके चाइल्ड नोड्स हैं वो सारे सेम लेवल पर है। सो, जैसे आपका बी ट्री बैलेंस्ड ट्री होता है, आपका B+ tree भी बैलेंस्ड ट्री होता है। सारे नोड्स आपकी सेम लेवल पे होती है, जो आपके चिल्ड्रन नोड्स है या चाइल्ड नोड्स है, लीफ नोड्स है, कुछ भी बोल सकते हो आप। नाउ इसमें डिफरेंस क्या है, बी ट्री से B+ tree कैसे अलग है, ये समझने से पहले मैं आपको डेटाबेस के बारे में कुछ बताऊंगी। देखो ये आपका एक डेटाबेस है पेशेंट्स का, जैसे हॉस्पिटल में रिकॉर्ड्स होते हैं पेशेंट्स के, आजकल सब कुछ हम स्टोर करते हैं, तो ये एक डेटाबेस है जिसमें आपकी जो एक सिंगल रो है वो एक सिंगल पेशेंट का रिकॉर्ड है। जितनी रोज हैं उतने आपके पेशेंट्स के रिकॉर्ड है। नाउ बहुत सारे पेशेंट हो सकते हैं, थाउजेंड, लैक्स, दो लाख, करोड़, कितने भी पेशेंट हो सकते हैं एक डेटाबेस में। नाउ उन पेशेंट्स को हम सर्च कैसे करेंगे? उनको सर्च करने के लिए कि पेशेंट आईडी है, इसको हम बोलते हैं सर्च की। कौन सी की से आप उसको सर्च करोगे? सो, मान लो मैंने बोल दिया ओके हमें 198 आईडी वाले पेशेंट का रिकॉर्ड चाहिए, तो सबसे पहले हम पेशेंट आईडी सर्च करेंगे और उसके पूरे रिकॉर्ड को ढूंढ लेंगे, राइट। सो ये है आपकी की। सेम वे अब हो सकता है, ये सिर्फ मैं आपको B+ tree और बी ट्री में डिफरेंस के लिए बता रही हूँ, हो सकता है कि वर्किंग ऐसे ना हो डेटाबेस की, हो सकता है वो कॉन्टिन्यूसली स्टोर्ड है, but for the time being just to understand the difference between B tree and B+ tree, आप अज्यूम कर लो जो जो चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ। ये आपकी की हो गई। एक आपका होता है पॉइंटर। अब माइट बी पॉसिबल जितने भी रिकॉर्ड्स हैं, that means जितने भी रोज हैं, हर रो अलग लोकेशन पे स्टोर्ड है। हो सकता है जो फर्स्ट रो है वो स्टोर्ड है एड्रेस हंड्रेड पर, सेम वे जो नेक्स्ट हमारी रो है वो स्टोर हो सकती है एड्रेस 250 पर, नेक्स्ट वाली मान लो है 150 पे। तो जितनी भी आपकी रोज हैं वो अलग अलग लोकेशन पर स्टोर्ड है। अब आपने जो हम सर्चिंग की बात कर रहे थे, मान लो आपने पेशेंट आईडी 198 सर्च करना है, तो वो सर्च करने के लिए आपको दो चीज़ें चाहिए। एक तो की, क्यों कौन सी की हमें सर्च करना है, 198 करना है, और वो कौन सी लोकेशन पर स्टोर्ड है, वो पूरा रिकॉर्ड। तो रिकॉर्ड कौन सी लोकेशन पर स्टोर्ड है, 150 पर। हियर यू कैन सी जो आपकी थर्ड रो है वो 150 पर स्टोर्ड है। तो इसको हम बोलते हैं डेटा पॉइंटर। डेटा पॉइंटर। तो we need two things, key as well as data pointer to search a single record. Key, data pointer. So अब हम बात करते हैं बी ट्री की। नाउ हमने बी ट्री किया था। नाउ एक सिंगल नोड पर हम एक से ज़्यादा की स्टोर कर सकते हैं, ये हमने बी ट्री में किया था। अब जो हम एक सिंगल वैल्यू की बात करते हैं, जो एक पोजीशन पर सिंगल वैल्यू है ये आपकी, इसमें आपकी दो चीज़ें स्टोर्ड होती है, की भी होती है और डेटा पॉइंटर भी होता है। जब हमने बी ट्री का एग्जाम्पल किया था उसमें दोनों चीज़ मैंने इसलिए नहीं शो की थी सिंप्लिसिटी के लिए कि ओके चीज़ें कैसे वर्क कर रही है, वो हम एक सिंगल वैल्यू से स्टोर करके दिखा रहे थे। बट इन एक्चुअल आपकी दो चीज़ें स्टोर होती है, key as well as data pointer. जितने भी आपकी नोड्स बनी हुई है, जितनी भी लोकेशन बनी हुई है, जहाँ जहाँ आपको वैल्यू स्टोर करनी है वहाँ दो दो चीज़ें स्टोर होगी। इस पर भी आपकी दो चीज़ें स्टोर होगी, key as well as data pointer. यहाँ भी दो चीज़ें होंगी, key plus data pointer. That means चाहे आपकी नॉन लीफ नोड्स हैं, नॉन लीफ या इंटरनल जो आप नोड्स बोलते हो, या फिर आपके लीफ नोड्स हैं, उन दोनों पर आपकी दोनों चीज़ें स्टोर हो रही हैं, की भी डेटा पॉइंटर भी। इसका मतलब है दोनों का स्ट्रक्चर सेम होता है। Structure of non leaf node is same as structure of leaf nodes. But now B plus tree में यहाँ डिफरेंस आता है। नॉन लीफ नोड और लीफ नोड का स्ट्रक्चर अलग है, वो जो चीज़ें स्टोर कर रही हैं वो अलग होती है। For example now B plus tree में हाइट का तो सेम कॉन्सेप्ट है, चाइल्ड नोड सारे सेम लेवल पे होंगे। जो आपकी एक सिंगल वैल्यू जहाँ हमें स्टोर करनी है, जो नॉन लीफ नोड्स हैं, नॉन लीफ नोड्स पे सिर्फ आपकी की स्टोर होगी, डेटा पॉइंटर स्टोर नहीं होगा। जो आपकी लीफ नोड्स हैं, जो सबसे लास्ट लेवल में आती है, वहाँ आपकी दोनों चीज़ें स्टोर होंगी, की प्लस डेटा पॉइंटर दोनों। यहाँ ये सबसे मेजर डिफरेंस है बी ट्री और B+ tree में। Non leaf node only key, leaf nodes key plus data pointer. Moreover एक और जो मेजर डिफरेंस है, जो आपकी लीफ नोड्स है ना, वो सारी एक दूसरे से कनेक्टेड होती हैं।
फर्स्ट लीफ नोड सेकंड से कनेक्टेड है, सेकंड थर्ड से, तो वो ऐसे पूरा एक सिक्वेंशियल स्ट्रक्चर बन जाता है आपका लीफ नोड्स का। अगर आप फर्स्ट नोड पे है तो आप सिक्वेंशियली मूव करके लास्ट नोड तक जा सकते हो। बट अगर हम बी ट्री की बात करें, अगर आप फर्स्ट नोड पे हैं और आपको सेकंड नोड पे जाना है तो वो आप डायरेक्टली नहीं जा सकते, वो आपको पेरेंट के थ्रू जाना है। तो ये एक और मेजर डिफरेंस है B+ tree में। अब मैं आपको B+ tree के बारे में बताती हूँ। Now just pause the video, इसमें जो जो चीज़ें लिखी हुई हैं ट्री के बारे में एक बार उसको रीड कर लो ताकि आपको समझ आ जाए। नाउ सी, देखो आपकी इंटरनल नोड्स तीन है, ये तीनों इंटरनल है, जो लास्ट लेवल पे है वो लीफ नोड है। नाउ जो ये फाइव स्टोर किया हुआ है फर्स्ट नोड में, ये सिर्फ और सिर्फ आपकी की है, there is no data pointer. Same way three seven eight, ये सारी आपकी कीज है जिनसे आप सर्च करोगे। ना वो बात करते हैं लीफ लेवल पे। लीफ लेवल जो लास्ट लेवल है, देखो आपका जो वन हमने स्टोर किया हुआ है इसके साथ एक और बॉक्स बना हुआ है, ये जो बॉक्स बना हुआ है एक और, यहाँ आपका डेटा पॉइंटर आएगा। सेम वे थ्री है उसके साथ एक डेटा पॉइंटर है, फाइव है उसके साथ एक डेटा पॉइंटर है। तो जितने भी आप वैल्यू स्टोर कर रहे हो लास्ट में, वहाँ आप दो चीजें स्टोर कर रहे हो, key as well as data pointer. Now you can see first node second node से कनेक्टेड है, सेकंड थर्ड से कनेक्टेड है। इस जो एक कनेक्शन है इसको हम बोलते हैं सिबलिंग पॉइंटर। वैसे भी ये दोनों नोड सिबलिंग्स हैं, so we say this pointer is known as sibling pointer. अब एक और ज़रूरी बात, बी ट्री में क्या होता है, आपने जो रूट नोड पे वैल्यू स्टोर कर दी वो आपको नीचे रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। बट B+ tree में जितनी भी वैल्यूज़ आपके इंटरनल नोड पे स्टोर्ड हैं वो वैल्यू सारी लीफ नोड पर मिलेंगी ही मिलेंगी। ऐसा नहीं है कि आपने सिर्फ इंटरनल नोड पे कोई वैल्यू स्टोर कर दिया आपको नीचे स्टोर नहीं करनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इंटरनल नोड पे हमने डेटा पॉइंटर तो स्टोर नहीं किया। जब तक आपको डेटा पॉइंटर नहीं मिलेगा आपको पता नहीं चलेगा वो रिकॉर्ड है कहाँ, इन एक्चुअल मेरी मेमोरी में वो रिकॉर्ड कहाँ है, है ना। तो इसलिए जितनी भी कीज हम इंटरनल नोड पे स्टोर करते हैं उनका पेयर लीफ नोड पे भी मिलेगा आपको। I hope आपको ये समझ आया होगा। अब हम बात करते हैं डिफरेंस क्या है, उनको हम थियोरेटिकली कैसे रीड करेंगे। First is all internal and leaf nodes have data pointers. ये हम बात कर रहे हैं बी ट्री की, उसमें कीज भी होती है, डेटा पॉइंटर्स दोनों होते हैं सारी नोड्स पर। बट B+ tree में सिर्फ और सिर्फ लीफ नोड्स पर डेटा पॉइंटर्स होते हैं, नॉन लीफ या इंटरनल नोड्स पर आपके डेटा पॉइंटर्स नहीं होते, वहाँ सिर्फ की होती है। नेक्स्ट इज बी ट्री में आपकी डुप्लीकेट कीज नहीं होती। जो इंटरनल नोड पे हमने वैल्यू स्टोर कर दी वो हमें नीचे लीफ नोड पर रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है, but in case of B+ tree हमें रिपीट करना पड़ता है क्योंकि इंटरनल नोड पे डेटा पॉइंटर नहीं होता। नेक्स्ट इज जो आपका बी ट्री है उसमें लीफ नोड्स आपस में लिंक्ड नहीं होती है, बट B+ tree में आपकी आपस में लिंक्ड होती है और उसकी वजह से हमें सीक्वेंशियल एक्सेस मिलता है। सो नेक्स्ट पॉइंट आपका यही है, बी ट्री में सीक्वेंशियल एक्सेस नहीं है, but in case of B+ tree sequential access is possible. Next is we do not need to traverse till the leaf nodes to get the data. अब देखो, मान लो बी ट्री में आपको कुछ भी सर्च करना है तो जैसे ही आपको वो वैल्यू मिल जाएगी आप स्टॉप कर दोगे। अब वो वैल्यू आपको इंटरनल नोड पे भी मिल सकती है, रूट नोड पे भी मिल सकती है, लीफ पर भी मिल सकती है। बट B+ tree में जब आप सर्चिंग करोगे तब उसमें आपको एक बार अगर इंटरनल नोड पे कोई वैल्यू मिल गई तो आप वहाँ स्टॉप नहीं करोगे, वो वैल्यू आपको लीफ नोड में ढूंढनी है, क्योंकि लीफ नोड पर ही आपको डेटा पॉइंटर मिलेगा। ये जब हम सर्चिंग करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा कि हम कैसे कर रहे हैं। Next is deletion of internal nodes is very slow and a time consuming process as we need to consider the child of the deleted key also. अब जो नेक्स्ट दो पॉइंट है वो डिलीशन और इंसर्शन से रिलेटेड है, हो सकता है आपको अभी ना समझ में आए, जब हम एग्जाम्पल करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। देखो बी ट्री में जब भी हम डिलीशन करते हैं ना, तो आपने देखा है डिलीशन कितना कॉम्प्लिकेटेड होता है, कितने सारे आपको रूल्स फॉलो करने पड़ते हैं। बट B+ tree में बहुत ईजी होता है, जब भी आपको कोई वैल्यू डिलीट करनी है वो सिर्फ और सिर्फ आप लीफ नोड से करते हो। अब अगर आपने बी ट्री का डिलीशन देखा है तो आपको पता है लीफ नोड में से कुछ भी डिलीट करना सबसे ईजी है। इंटरनल नोड पे अगर आपको कुछ डिलीट करना पड़ता है वो डिफिकल्ट है as compare to leaf node. अब B+ tree में सिर्फ लीफ नोड पर डिलीट करना है तो it is comparatively easy and fast. Next is the more number of splitting operations are performed due to which height increased compared to width. अब बी ट्री में हम सेइंग हाइट कंपैरेटिवली ज़्यादा होती है B+ tree. Why is it so? देखो जो आपने इंटरनल नोड्स बनाई थी, अब बी ट्री में जो एक इंटरनल नोड है उसमें आप दो दो चीज़ें स्टोर कर रहे हो, की as well as data. But जो B+ tree की नोड होगी उसमें सिर्फ और सिर्फ आप की स्टोर करना है। अब मान लो आपके पास 100 यूनिट का स्पेस है, अब एक की को स्टोर करने के लिए आपको 5 यूनिट चाहिए, एक डेटा पॉइंटर को स्टोर करने के लिए 10। हम सिर्फ इंटरनल नोड की बात कर रहे हैं। तो देखो बी ट्री में आपको एक वैल्यू स्टोर करने के लिए टोटल 15 डालना पड़ेगा, क्योंकि हमें की भी स्टोर करनी है, डेटा पॉइंटर भी स्टोर करना है, राइट। सो एक वैल्यू के लिए 15 यूनिट स्पेस लग जाएगा। तो नाउ यू कैन कैलकुलेट कि टोटल कितनी वैल्यूज आएंगी इसके अंदर। अगर हम अप्रोक्सीमेटली देखें तो 6 आ जाएंगी, 6 वैल्यूज आप स्टोर कर सकते हो। But in case of B+ tree अगर आपके पास एक इंटरनल नोड पे 100 यूनिट का स्पेस है तो सिर्फ और सिर्फ आपको की को स्टोर करना है, डेटा पॉइंटर को तो स्टोर नहीं करना। तो एक वैल्यू को स्टोर करने के लिए हमें कितना स्पेस चाहिए, 5 यूनिट। तो इसमें हम कितनी स्टोर कर पाएंगे, 20।
ट्वेंटी वैल्यू स्टोर कर लेंगे। यहाँ पर सिर्फ सिक्स कर पाएंगे, यहाँ ट्वेंटी। दैट मीन्स तो मान लो अगर आपको हंड्रेड वैल्यू स्टोर करनी है तो बी ट्री में हमें ज़्यादा नोड्स बनानी पड़ेंगी as compare to B plus tree. So इसमें यही बताया हुआ है कि हाइट क्यों ज़्यादा होती है आपकी बी ट्री में as compare to B plus tree. ये जब आप इंसर्शन ऑपरेशन करोगे तब आपको और भी ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। सो ये डिफरेंस है B tree and B plus tree.